हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. तो दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है हर उस बच्चे के लिए जो अपने CA final का रजिस्ट्रेशन कर रहा है और उसका अटेम्प्ट may'25 या उसके बाद कभी भी है। आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करते वक्त एक सवाल पूछा जा रहा है कि आप लोग सेट सी और सेट डी में कौन सा पेपर ऑप्ट करना चाहते हैं, और ये आप लोगों को ढंग से सोच समझ करके डिसाइड करना पड़ेगा। But at the same time जी हाँ, बहुत ज्यादा भी नहीं सोचना पड़ेगा क्योंकि काफी सिंपल है। मैं आपको आज बताता हूँ, मेरी बात सुन लीजिए। तो दोस्तों आप लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप लोगों का जो सेल्फ पेस्ड ऑनलाइन मॉड्यूल जो है, इसका मतलब ये है कि आप अपने कन्वीनियंस पे कभी भी ये एग्जाम्स जो है वो लिख सकते हैं। उसमें मैं आप लोगों को सबसे पहले ये बता दूँ, अपने कन्वीनियंस पे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी लिख लीजिए। क्यों सर ऐसा? Why so? Because it is probably in discussion. मेरे को बहुत वेग इंफॉर्मेशन आई है, उड़ते उड़ते खबर आई है किसी एक फेलो फैकल्टी से कि institute, institute is discussing implementation of negative marking in these papers. I don't know how true it is, but I want to believe it. Why do I want to believe it? उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि जल्दी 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 हम पेपर लिख के पास हो जाएँगे, उसमें तो कोई नुकसान नहीं है। तो दोस्तों आप लोगों को ये भी मान करके चलना चाहिए कि मैं set A, set B, set C, set D, ये जो चार सेट है इसको मैं जल्द से जल्द क्लियर कर लूं। तो मेरा काम है रजिस्ट्रेशन करो और फटाफट जो है आईसीएआई के लेक्चर्स देखना शुरू कर लो। और उसके बाद अगर आपको आईसीएआई के लेक्चर्स जमे तो ठीक, नहीं तो आप यूट्यूब से क्लासेस परचेज करके जो भी करके खत्म कीजिए, एग्जाम लिखिए, पास होइए, आगे बढ़िए। दोस्तों मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि ये जो सेट ए और सेट बी है उसके बारे में क्या करना है। सर सेट ए और सेट बी तो फिक्स्ड है, ये आपका कॉर्पोरेट एंड इकोनॉमिक law है, पूरा CA final का जो 100 मार्क्स का पेपर था वो पूरा सिलेबस यहाँ पे डाल करके वो टेस्ट कर रहे हैं। कुछ पेपर्स बहुत इजी आ रहे हैं, कुछ पेपर्स ट्रिकी आ रहे हैं, बहुत बच्चे पास हो रहे हैं, थोड़े बच्चे फेल भी हो रहे हैं, पर चलता जा रहा है। सेट ए और सेट बी आप लोगों के लिए मैंडेटरी है, इसमें आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। पर रजा आप अगर देखोगे तो यहाँ पे आपके पास सेट सी है। जब आप अपना रजिस्ट्रेशन करते हो वहाँ पे आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। अब सर मेरा सबसे पहला सवाल ये था, क्या ये जो आप आज सेट सी सिलेक्ट कर रहे हो क्या आप बाद में उसको चेंज कर सकते हो? ठीक है, तो मेरे दो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन थे। एक मैंने आईसीएआई के ब्रांच पे कॉल किया तो उन्होंने बोला नहीं चेंज कर सकते, जो मेरे को बहुत गलत लग रहा है, बहुत इररिलेवेंट सा लग रहा है, चेंज करने दो ना, तुम्हारा क्या जा रहा है। पर दूसरी तरफ मेरे को एक जने ने शेयर किया अंदर से कि वो आप चेंज कर सकते हो, पर मेरे को क्लैरिटी नहीं है। मैं ये मान के चलूँगा कि हम चेंज नहीं कर सकते, तो आज जो डिसीजन लेंगे हम वही पक्का रखेंगे और हो भी जाएगा, चिंता मत करो, मेरे पास आपके लिए इसका आंसर है। देखो सर, सेट सी अगर आप देखोगे तो टोटल 10 पेपर है जिसमें से एक सिलेक्ट करना है, और सेट डी देखोगे तो 4 पेपर है जिसमें से एक सिलेक्ट करना है। अब राजा मेरी बात ध्यान से सुनना, सेट सी में एक बार नाम पढ़ो और मैं आपको बता दूँ ये आपके मेन सब्जेक्ट से कैसे रिलेटेड, रिस्क मैनेजमेंट आपका रिलेटेड है, आपका रिस्क मैनेजमेंट बेसिक बेसिक एक नया ही चैप्टर है पूरा, sustainable development and sustainability reporting, ओ हो हो हो, public public finance and government accounting.
तो ये दोनों अकाउंटिंग से रिलेटेड हो गया, लगभग आपका रिपोर्टिंग भी हो गया, सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग वगैरह। Insolvency Bankruptcy Code ये law से रिलेटेड है। इंटरनेशनल टैक्सेशन प्रॉपर आपका Direct Tax का सिलेबस है। Arbitration and conciliation act, forensic accounting, valuation, financial service and capital market, forex and treasury management. तो सर कुछ पोर्शन ना देखिए, जैसे लास्ट के तीन पोर्शन आपके एएफएम सब्जेक्ट से रिलेट करते हैं, आपका फॉरेंसिक अकाउंटिंग ऑडिट से अकाउंटिंग से रिलेट करता है, आर्बिट्रेशन और Insolvency आपके law से रिलेट करता है, और इंटरनेशनल टैक्सेशन आपके डीटी से रिलेट करता है। मतलब ये सारे सब्जेक्ट आपके कोर से कहीं ना कहीं रिलेटेड है। तो सर इनमें से कौन सा सिलेक्ट करें? मैं आपके लिए दो ऑप्शन दे सकता हूं, एक है पेपर फोर और एक है पेपर फाइव। बस क्यों सर ऐसा? मैं बताता हूं, सुनो। जब आप सेट ए पढ़ते हो ना, जब आप सेट ए law पढ़ोगे तो सेट ए law में जब आप पढ़ोगे तो यहां पे आप देखो एक चैप्टर है Insolvency Bankruptcy Code. अब ये Insolvency Bankruptcy Code जितना हम पढ़ते हैं उतना पढ़ के उतना भी समझ के जाओगे ना, या उससे थोड़ा सा ज्यादा एफर्ट डालोगे ना, तो आपका वो सौ मार्क्स का Insolvency Bankruptcy Code पूरा खत्म हो जाएगा। मैं आपको थोड़ी देर में और जस्टिफाई करूंगा क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं, पर आपका Insolvency Bankruptcy Code is the best choice. क्यों सर? क्योंकि आप एफ आर, एएफएम ये सब भी शुरू करने के पहले क्या करोगे, Insolvency Bankruptcy Code पढ़ लोगे, क्योंकि आप सेट ए सबसे पहले पढ़ने वाले हो। और इसके साथ साथ सर मैंने क्या किया है, मैंने अपना जो Insolvency Bankruptcy Code का जो लेक्चर्स है वो मैंने मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल करवा दिया है। जो मेरा फुल लेक्चर्स था पंद्रह घंटे का, पंद्रह घंटे का लेक्चर्स मैंने मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल करवा दिया है, shubham singhal डॉट कॉम पे, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। आपको मैं नहीं बोल रहा हूं आपको लेना है, आप यूट्यूब रिवीजन वीडियोस देखो, आप ये वाले SPOM के लेक्चर से भी आपका हो जाएगा, क्योंकि जो मैंने SPOM का थर्टी फाइव आवर्स का लेक्चर दिया है उसमें मैंने आपको आईबीसी पूरा दे रखा है। तो आप एसबीओ लो, एसपीएम, SPOM का सेट ए लोगे तो उसके साथ ये कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा आपका। पर दोस्तों मैं आपको कह रहा हूं रिसोर्सेज बहुत है Insolvency Bankruptcy Code के लिए, यूट्यूब पे भी बहुत है, आपका काम हो जाएगा। पर आपको दस से बारह घंटा दोगे ना तो आपका Insolvency Bankruptcy Code का काम हो जाएगा। पर मेरी बात सुनो, इधर सुनो सर, जब हम Insolvency की बात करते हैं ना तो तीन तरह के लोगों की Insolvency होती है, कॉर्पोरेट फर्म, कॉर्पोरेट पर्सन यानी कि कंपनीज, एक पार्टनरशिप फर्म और एक इंडिविजुअल। हमारे CA final के सिलेबस में और सेट ए में हम सिर्फ कॉर्पोरेट पर्सन की बात करते हैं, हम पार्टनरशिप और इंडिविजुअल की बात नहीं करते। तो जो भी आपको वीडियोस मिलेंगे, लेक्चर्स मिलेंगे, जो भी मिलेंगे, हर जगह आपको पार्टनरशिप फर्म और इंडिविजुअल की बात नहीं होगी, पर उसका वेटेज जो है ना वो एग्रीगेट बहुत कम है, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं आप CA final के दम पे, ये सेट ए के लेक्चर्स के दम पे, या आप यूट्यूब के वीडियोस के दम पे सेट सी में Insolvency Bankruptcy Code जो है आराम से निकाल लेंगे, कोई टेंशन नहीं है। अब उसके बाद दोस्तों, अच्छा मेरे को बोलते बोलते ये रियलाइज हुआ कि मैंने अपने ना बुक में, जो मेरी बुक है सेल, सेट ए की, उसमें मैंने Insolvency Bankruptcy Code पूरा ही डाल देना चाहिए। जो मैंने अभी उसको क्या रखा है, उसको मैंने सेट ए के हिसाब से रखा है, उसमें पूरा ही डाल देना चाहिए ताकि आपका कॉम्प्लीमेंट्री सेट सी भी निकल जाए। But anyway coming to the next point, sir उसके बाद आप इंटरनेशनल टैक्सेशन भी बकायदा ले सकते हो, पर एक बात समझना, international taxation is one of the most difficult concept that you are going to study in CA final. पर एक बार आप अपने पेपर 4 Direct Tax और इंटरनेशनल टैक्सेशन के साथ पढ़ लोगे ना, तो उसके बाद ये आपके लिए केक वॉक है। तो इंटरनेशनल टैक्सेशन जैसे हमारे क्लास का मैंने कंटेंट मैच किया, उसके साथ पूरा पूरा पाई टू पाई मैच करता है। आप अपना डीटी का क्लास खत्म करने के बाद आप जाकर के इंटरनेशनल टैक्सेशन आंख बंद करके लिखोगे, और आप आंख बंद करके नहीं, खोल के लिखोगे, और आपका काम जो है हो जाएगा। तो आप इंटरनेशनल टैक्सेशन भी ऑप्ट कर सकते हो, पर फर्क समझना सर, पेपर 4 का पेपर 5 का। पेपर 4 का अटेम्प्ट को समय है, अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, डीटी वगैरह पढ़ने को टाइम है, तो पेपर 4। पर अगर आपने अटे-, आपने डीटी पढ़ लिया है, आपने इंटरनेशनल टैक्सेशन समझ लिया है, तो पेपर 5 भी ले सकते हो आप, 4 और 5। सर 6 जो है arbitration and conciliation act, easy है, इसका भी सिलेबस है मेरे पास, पूरा पूरा कंटेंट है मेरे पास, पर मैं ये नहीं रेकमेंड करूंगा क्योंकि एक तो है बहुत छोटा सा प-, अ, एक्ट, पर कहीं आपका लेना देना नहीं आने वाला, ना तो ये आपके law में काम आएगा ना किसी भी कोर्स में काम आएगा। तो आपको अलग से पूरा नया चीज पढ़ के कोई मतलब नहीं है, उससे अच्छा आईबीसी या इंटरनेशनल टैक्सेशन ही पढ़ लो। राजा उसके अलावा जो रिस्क मैनेजमेंट है, जैसे हम क्या, हम, मेरे को जैसे एएफएम बहुत पसंद है, मेरे को फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत पसंद है, तो मेरे को रिस्क मैनेजमेंट, मेरे को financial service and capital market, ये सब सब्जेक्ट बहुत अट्रैक्ट करता। पर मत लेना राजा, इंस्टीट्यूट का ना पिछले ओपन बुक एग्जाम्स में से इन सबके अच्छे क्वेश्चंस बने हुए हैं, तो हमको रिस्क नहीं लेना है भाई, अपने को पास होना है। ये मार्क्स मार्कशीट में थोड़ी आ रहे हैं हमारे, हमको इसके बेसिस पे जॉब थोड़ी मिल रही है, तो हमको कम में बम च-, अ, सबसे कम एनर्जी में हमको मैक्स, मैक्सिमम रिजल्ट चाहिए और वो यहां से मिलेगा। तो आपका paper 4 and 5 is the answer, 6 is a no no no, 7 से लेकर के 10 you may be interested in financial management but this is not your answer. क्यों अरे मैं फॉरेक्स सीखेगा, ट्रेजरी मैनेजमेंट, कुछ नहीं भाई, पास होना है अपने को, ठीक है। उसके तो आप सर ये दोनों में से एक सिलेक्ट कर लो, मेरा फ-, फाइनल रिकमेंडेशन होगा पेपर 4, अगर आपके समय को, आपके, अ, डीटी को पढ़ने को अभी टाइम है, और अगर आप अभी अभी डीटी पढ़े हो, मेरी कोई क्लासेस ले रखे हो, तो आपको इंटरनेशनल टैक्सेशन भी जो है वो भी ले सकते हो। अब आ जाते हैं सर Set D में, चारों ही टॉपिक इंडिपेंडेंट है, तुम्हारी जो मर्जी वो करो। मैंने चारों देखा, पहला वाला जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है वो पढ़ना है, साइकोलॉजी पढ़ना है, स्टार्टअप पढ़ना है, डिजिटल इकोनॉमी। तुमको बस क्या करना पड़ेगा, बैठ करके मैंने देखे इसके छोटे छोटे चैप्टर्स हैं, चैप्टर्स 10 12 8 10 चैप्टर है, छोटे छोटे 25-30 पेज के, आपको बस स्क्रोल करते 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 पढ़ना है। पर सेट सी के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा स्टार्टअप का, स्टार्टअप का जो है ये वाला एक बारी स्टार्टअप वाला जो सेक्शन है ये वाली ऑप्ट कर लेना, क्योंकि मेरी ऐसी गट फीलिंग है कि स्टार्टअप वगैरह पे कुछ ना कुछ आपको यूट्यूब में आगे कोई ना कोई फैकल्टी आकर के वीडियो बना करके जरूर दे देंगे, तो आपको रेलेवेंट कंटेंट मिल जाएगा। पर आपको अगर रीडिंग का शौक है ना तो आप साइकोलॉजी भी देख सकते हो, आप डिजिटल इकोसिस्टम देखो। लास्ट वाला तो मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करूंगा, मेरे को बहुत ज्यादा टेक्निकल वो नहीं चाहिए, मेरे को नहीं दिमाग लगाना बहुत ज्यादा। साइकोलॉजी और स्टार्टअप में से दोनों आप ले सकते हो। अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह में इंटरेस्ट है तो वन ले सकते हो। तो this is purely based on interest, but if you ask me one, I will say go for startup ecosystem, more relevant as of today, ठीक है। साइकोलॉजी भी ले सकते हो, पर startup is more relevant, I think that will be your answer. तो सोच समझ के सिलेक्ट करना, फटाफट सिलेक्ट कर लो। कोई और चीज आपको चाहिए तो कमेंट पे जरूर बता देना, और बस चलते जाओ बढ़ते जाओ, मिलेंगे आगे अगले वीडियो में। पहली बार इस चैनल पे आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो हेल्पफुल रहा तो लाइक जरूर कर देना और मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो का टारगेट रखेंगे बहुत छोटा सा, लाइक का टारगेट सिर्फ हम लोग रखेंगे 100 लाइक्स का, ठीक है, ताकि 100 बच्चों को हेल्प हुआ और उसके बाद मैं मिलूंगा अगले वीडियो में। Until then take care, this is your CA buddy Shubham Singhal signing off, bye bye.